प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूँ आप सबके सामने विश्लेषण जन्म kundli का इस कार्यक्रम के अंतर्गत शुक्रवार के बाद शनिवार के कार्यक्रम में पिछली जन्म kundli के दूसरे हिस्से के साथ उपस्थित हूँ। मैंने ये पूरा कार्यक्रम एक घंटे, आधे घंटे का, करीब 25 मिनट का बना दिया था और उसके बाद जो है वो देख ही रहे हैं कैसे बनाया है मैंने, पूरा अच्छे से समझाया था और कुछ ऐसा हुआ कि मुझे बीच में से ही उठ करके जाना पड़ा। हम्म, अब क्या बताऊं कि क्या हुआ, नहीं बता सकता, पर शुरू करते हैं फिर से। ये कुंभ लग्न की kundli बनी थी और यहाँ वृश्चिक लग्न लिखा है। यहाँ ग्यारह दो पाँच आठ केंद्र में, ग्यारह दो पाँच आठ केंद्र में, ये अच्छी बात होती है। राहु आपकी kundli के लिए अच्छे हैं, पर ये इस भाव को खराब जरूर कर रहे हैं, तो विलंब से ही सही पर आपके प्रभावों को वो देंगे। शुक्र और गुरु का परिवर्तन अच्छा माना जाएगा। चंद्रमा आपकी kundli में थोड़े बहुत, अ, असमंजस के साथ उपस्थित होंगे, लेकिन वो आपको क्रेडिट देंगे, यानी कि वो आपको परिणाम मिल जाएगा जो आप प्राप्त करना चाहते हैं, क्योंकि चंद्रमा की दृष्टि है। शत्रुओं से कभी भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। शनि की दृष्टि राहु पे है, दसवीं। राहु जिस नक्षत्र में बैठे हैं वो नक्षत्र अनुराधा के हैं, अनुराधा में बैठे हैं। राहु और केतु आपकी kundli के लिए सामान्यतया पचास प्रतिशत अच्छे और पचास प्रतिशत बुरे हैं, मतलब ऐसे परिणाम देने वाले हैं, क्योंकि जिस नक्षत्र में राहु बैठे हैं उस नक्षत्र के अधिपति शनि उन्हें देख ले रहे हैं। दशम भाव के जो यहाँ के अधिपति होते हैं वो यहाँ के लग्नेश दिग्बली। पत्नी भी नौकरी करने वाली आ सकती हैं। आप लोगों का communication बहुत अच्छा होगा, उसे गैप में मत बदलिएगा। गुरु का प्रभाव आपकी kundli के लग्नेश और दशमेश को देख रहा है, इस वजह से इसे एक अच्छा माहौल बनते हुए देख रहा हूँ। यहाँ केतु बैठे हैं तो <clears throat> और यहाँ शनि उच्च के हैं जो आपकी kundli के चतुर्थ भाव के अधिपति हैं, जो इस kundli के लिए अच्छे नहीं होते। यहाँ भी लग्नेश होते हैं। यहाँ पे गुरु जो है वो लग्न में शुक्र, केतु, चंद्रमा और बुध, मंगल, सूर्य, ये इसको समझते हैं थोड़ा सा नवम दशमांश kundli को। लग्न के अधिपति जो हैं वो लग्न में बैठे, शुक्र उच्च के, केतु इन दोनों से प्रभावित होकर के शुभ परिणाम। चंद्रमा यहाँ पे बैठेंगे जो कि जन्म kundli के पंचमेश, बहुत अच्छी स्थिति। शनि बैठे हैं, थोड़ी बहुत मशक्कत पर सरकारी नौकरी के योग लगेंगे, क्योंकि गुरु शनि शुक्र यहाँ पे बहुत अच्छी स्थिति में बन रहे हैं। कर्म क्षेत्र से व्यक्ति को धन भी मिलेगा और व्यक्ति इन्होंने पूछा कि कई बार मेरी शक्ल ऐसी है जैसे जो कि लोग मुझे देख करके थोड़े डर से जाते हैं, क्योंकि वो शनि लग्न में है, तो कई बार ऐसे चेहरे के व्यक्ति, मेरी भी kundli के लग्न में ही बैठे हैं शनि, तो कई बार आप वो भाव नहीं दे पाते, तो ये ऐसी kundli ऐसे बन जाती है। हमारे यहाँ कुकर फट गया आज, मम्मी बूढ़ी हो गई है मेरी अब, और पानी कुकर में पता नहीं कुछ कम डाल दिया होगा, फट से इतना बड़ा आवाज़ किया कि मैं बीच में से भागा, और जितनी देर मैं बोल रहा था करीब 25 मिनट तक मैंने कार्यक्रम बना दिया था। उसके बाद, और ये माइक जो है वो मैं अभी इस्तेमाल कर रहा हूँ कोडैक का, और ये भी बहुत अच्छे से, मेरे पता नहीं ये कैमरा कैसा है या क्या है, मेरे यहाँ समस्या माइक से समस्या हमेशा होती है मेरे पास, ये है दिक्कत। अब लगता है वो बड़ा वाला लगाना पड़ेगा, वो जो आता है ना वो वाला ले लेता हूँ। कई बार लोग बोलते हैं कि पंडित जी आपके यहाँ से साउंड ख़राब आती है, मैं कितना ज़ोर से बोलूँगा, थक जाऊँगा फिर। यहाँ पे इतने सारे ग्रह, तो ये ठीक स्थिति है। मंगल और बुध का, मंगल और चंद्रमा का, शुक्र और चंद्रमा का, सूर्य और चंद्रमा का, ये कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत अच्छा बनेगा। सरकारी क्षेत्र का लाभ आपको हमेशा मिलता रहे। अब आइए आपको बाकी के अन्य चार्ट पे आपको लेके आता हूँ। बलवान कौन-कौन से हैं ग्रह? गुरु बढ़िया है, चंद्रमा अच्छे हैं, शुक्र लाभदायक हैं, मंगल बढ़िया बैठेंगे, सूर्य पराक्रमी बनाएँगे, राहु का डर थोड़ा सा रहेगा। कमजोर थोड़े थोड़े कौन से हैं? बुध थोड़े कमजोर होंगे और शनि थोड़े से कमजोर होंगे। उसके बाद आपकी kundli में ये दोनों थोड़े थोड़े कमजोर हैं, बुध और शुक्र और शनि। आपके पास राहु आपको हेडेक देंगे, चिंता देते रहेंगे, ये आपके पास रहेगा। पराक्रमी आप होंगे हमेशा ही, यश कीर्ति मान सम्मान पद प्रतिष्ठा आपके पास रहेगी, उससे कभी भी नुकसान नहीं होगा। आप ऑथेंटिक होंगे, क्रेडिबिलिटी आपकी रहेगी और कभी भी मोरालिटी आपकी जो है वो आप कॉम्प्रोमाइज़ उसमें नहीं करेंगे। रिसर्च पेपर आपका थोड़ा कमज़ोर हो सकता है, एजुकेशन में कभी-कभी बाधाएँ उपस्थित हो सकती हैं, रिकग्निशन देर से मिल सकती है। संतान का सुख आपको मिल जाएगा, विलंब हो सकता है, ऐसा संभव है, पर वो है। इसके अतिरिक्त आपकी kundli में भाई बहन का सुख बहुत अच्छा, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अनुभव आपके पास बहुत बढ़िया है। थोड़ी बहुत बाधाएँ आपके जीवन के आरंभ में आई होंगी, एजुकेशन में, प्रारंभिक शिक्षा में, थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं। और क्या बताऊं, गुरु राहु केतु और चंद्रमा की दशाएँ आपकी kundli के लिए अच्छी जाएँगी, मतलब राहु और केतु में आधा आधा रहेगा, पर गुरु और चंद्रमा की दशा और भी अच्छी जाएगी। शनि शुक्र बुध मंगल और सूर्य आपकी kundli के लिए बहुत तेज होते हैं और उनमें मेहनत करने की आवश्यकता पड़ जाती है।
इसके अतिरिक्त मैं आपको, आपके पास भाग्य का बल हमेशा रहेगा, पूजा पाठ आदि में आपका मन लगेगा, मोक्ष के मार्ग खुले रहेंगे, तपस्या वगैरह भी आपकी kundli में बनती है, मतलब साधना वगैरह भी कर सकते हैं। गैस्ट्रिक पेशेंट आप बन सकते हैं। वात पित्त कफ कंट्रोल अनकंट्रोल्ड होता रहेगा, ये बुध की दशा में ज़्यादा और राहु केतु की दशा में ज़्यादा रहेगा। सूर्य आपकी kundli के लिए मैंने बाकी की चीज़ें कल बता रखी थी। सूर्य आपकी kundli में सौ फीसदी परिणाम देंगे। चंद्रमा कमज़ोर होंगे, अशुभ भी होते हैं, मंगल भी अशुभ होते हैं, पर मंगल आपकी kundli में परिणाम देंगे। जैसे भी होंगे वो अच्छे परिणाम दे सकते हैं कई बार करियर वाले क्षेत्र को लेकर के। बुध आपकी kundli में डिग्री में बहुत अच्छे बैठे हैं, इस वजह से उनसे मैं कुछ अच्छी आ, जो है वो अपेक्षा कर सकता हूँ। गुरु आपकी kundli के लिए अच्छे नहीं होते, लेकिन फिर भी वो आपको धार्मिक दृष्टिकोण देंगे और उनकी दशाओं में आपको कुछ अच्छी चीज़ें लाभ के तौर पे देखने को मिलेंगी, क्योंकि वो परिवर्तन योग बना रहे हैं और ये बहुत अच्छा होता है। शुक्र जो है वो पचास प्रतिशत का परिणाम आपकी kundli में दे करके आपकी इच्छाओं की पूर्ति करते रहेंगे, जो भी आपकी भौतिकी इच्छा होंगी उसमें। राहु और केतु आपकी kundli में, हालाँकि मैंने कल डिग्री के आधार पर भी बात कही थी और अभी भी कह रहा हूँ कि वो आधा परिणाम अच्छा देंगे, मतलब अगर आधा अच्छा भी देंगे तो उसमें से वो आपको कष्ट भी दे सकते हैं। हमें सतर्क होना होगा उनकी दशाओं में। ऋण का लेन देन, पार्टनर नया बनाना, कोई नया काम करना हो, कोई नया इन्वेस्टमेंट करना हो, कहीं यात्रा में जाना हो तो सावधानी बरतनी होगी। नवमांश kundli में जो स्थिति बनी है उसमें गुरु जो हैं वो अच्छे बैठे हैं, केंद्र में हैं, ठीक हैं, और सूर्य मंगल का प्रभाव आपकी kundli में जरा गौर से देखिएगा तो नवमांश kundli में लग्नेश दिग्बली, गुरु का प्रभाव बहुत बढ़िया, शनि उच्च के हो रहे हैं जो कि चतुर्थ के अधिपति हैं और तृतीय के अधिपति हैं। गुरु जो हैं वो लग्नेश को और दशम भाव के अधिपति को देख रहे हैं। ये दशम नवमांश kundli बहुत अच्छी बनी है करियर के मामले में और इसने आपको बहुत बल दिया है करियर के लिए। यहाँ पे भी आपकी kundli बहुत अच्छी है करियर को लेकर के, और मैं समझता हूँ कि आपके कर्म क्षेत्र को लेकर के कभी भी कोई विशेष शंका की स्थिति नहीं बनती है। ये मैंने यहाँ तक बताई। मैंने होरा kundli देखी, नवांश अच्छा है। विवाह के बारे में आपने पूछा है, विवाह अच्छा है आपका, कमज़ोर नहीं है, kundli अच्छी बनी है। सबसे अच्छी बात यहाँ पे शुक्र और बुध का बैठना, शुभ ग्रह की राशि में दो शुभ ग्रहों का बैठना, मित्रवत होकर के मंगल और सूर्य का बैठना, और जन्म kundli में इस भाव के अधिपति का अष्टम भाव के अधिपति के साथ बैठना। थोड़ी बहुत कमजोरी पर पत्नी सुंदर और बेहतरीन मिलती है, इसमें कोई खराबी नहीं है।
नारियां हमेशा भारत की सुंदर ही रही हैं। सिर्फ भारत की बात कर रहा हूं और किसी देश की नहीं, मैं सिर्फ भारत की बात कर रहा हूं। भारतीय नारी सर्वश्रेष्ठ और सबसे अच्छे, बाकी की बात मुझे नहीं पता है। चंद्रमा बहुत अच्छे, गुरु से दृष्ट, तो भाग्य का बल मिलेगा और पत्नी के आने के बाद लाभ के संकेत भी मिलेंगे। आपकी kundli में चंद्रमा हमेशा परिणाम अच्छे देंगे, ये बात हमेशा याद रखिएगा। वर्गोत्तम है और वो बली भी हैं, दोनों जगह बहुत अच्छे हैं और दोनों ही जगह वो गुरु से दृष्ट हैं। शुक्र का चंद्रमा को देखना बहुत अच्छा माना जाएगा। षडबल में शनि सबसे ज्यादा बलवान होंगे और उनकी स्थिति उत्तरोत्तर वृद्धि के संकेत में जा रही है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।